कौर्ट का ज्यान और विवात की वाफी जिसने शिव भक्तों के इंतजार को और ज़्यादा बढ़ा दिया है आज वायरसी कौर्ट में कावन डेटिंग या वेज्यानिक तरीके से जाच का आदेश आला था लेकिन वायरसी कौर्ट में हिंदू पक्ष की आजका को खारिच कर दिया जिसके लिए सुप्रीम कौर्ट की उस टिपणी का हवाला दिया गया जिसमें आकरती को नुकसान ना होने की बात कही गई थी लेकिन अब सवाल ये है कि ये फैसला हिंदू पक्ष के लिए कितना बड़ा जटका है या फिर ये लड़ाई अभी आगे जाने वाली है देखिए इस रिपोर्ट के जरीए आखिर क्यानवापी में ये आकरती शिवलिंग है ये फवारा इस बात का पता लगाने के लिए जिन बेक्यानिक तरीकों के इस्तमाल की इजादत कोट से मांगी गई थी आज वारानसी की कोट ने उसे खरच कर दिया लेकिन इस फैसले से ना ये जंग खत्म हुई है और ना ही ये विवाद अब हिंदू पक्ष मामले को लेकर उपर की कोट में जाने की तैयारी कर रहा है देकि मेरे साब से ये ओर्डर एरोनियस है क्योंकि मानी नयले ने इस बात को एप्रिशेट नहीं किया कि सुप्रीम कोट ने 17 मही के ओर्डर के बाद 20 मही का ओर्डर भी पास किया है 20 मही के ओर्डर में सुप्रीम कोट ने पूरा ट्रायल सिविल ज़से डिस्टी जच के ट्रांसफर किया और ये भी कहा है कि सारी एप्लिकेशन्स डिस्टी जच डिसाइड करने के लिए इंपावर्ड है साथ 11 की एप्लिकेशन फ्रायाइटी पे डिसाइड होगी और उसके बाद बाकी एप्लिकेशन्स डिसाइड की जाएंगी मानी नैले ने इस बात को इग्नोर किया पहली बात सुप्रीम कोट ने कहा था कि कथित शिवलिंग मिलने की जगह को सुरक्षित और संरक्षित किया जाए इसका हवाला देते हुए जिला कोट ने कार्बन डेटिंग या ने विज्ञानिक पद्धती से जाज की मांग खारिच कर दिये ऐसे में इसे हिंदु पक्ष के लिए जटका माना जा रहा है लेकिन हिंदु पक्ष को उपर की अदालत से बड़ी उम्मीद है जिसका रुक करने की तैयारी कर ली गई लिए ने जाश की मांग किया है क्योंकि अगर यह जांच हमारे पक्ष में आडर आता तो यह टर्निंग पॉइंट होता और यहां से स्यूलिंग और फवारे का बिवाद, मंदिर और मस्जित का बिवाद समाप्त हो जाता है। उदर हिंदू पक्षवादी महिलाएं भी क्यानवापी की इस लड़ाई में हार मारने को तैयार नहीं है। उनका कहना है कि वो अपने अधिकार को यूँ ही छोड़ने नहीं वाली है। जंग लंबी चलेगी। हाँ, यह साफ साफ बात है। सारे भरम खतम हो जाएंगे, कोई भरम नहीं रहेगा किसी के बीच में, क्यों भरम पाला जाएंगे, क्यों सारे देश को इसमें गुम्रा करके रखा जाएं। इसके खिलाब हमनों सुप्रीम कोट में चुनोती देखे। बहराल मुस्लिम पक्ष स्पैसले में अपनी जीत देख रहा है, जबकि हिंदू पक्ष इसे जटका मानने से इंकार कर रहा है। अब ये लड़ाई सुप्रीम कोट जाने वाली है, जिसकी तैयारियां हिंदू पक्ष ने तेज कर दिये। ग्यानवापी मामले में जहां वारानसी कोट ने सुप्रीम कोट के आदेश का हवाला देते हुए इस बात से इंकार किया कि ना तो कारवन डेंटिंग और कोई जाच नहीं हो सकती, जोकि शिवलिंग से छेरचाड नहीं की जा सकती। तो वह हिंदू पक्ष का मानना है कि 17 माई को दिये गए ओर्डर के बाद 20 माई के ओर्डर को नियायाले ने नहीं देखा है, जिसके अनुरूप ये कहा गया है कि इस मामले को लेकर के किसी भी तरह की जाच या सुनवाई की जा सकती है. अब इस मामले को लेकर के हिंदू उपक सुप्रीम कोर्ट में जाने को तयार है और उसका मानना है कि अब सुप्रीम कोर्ट से उसे रहात मिलेगी जहां इस कारबन डेटिंग या वैग्यानिक तरीकी के परिक्षन के जरिये ही वो इस बात को साबित कर पाएंगे कि जो शिवल